हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Aspirant में। ISRO की तरफ से देखिए बहुत ही बढ़िया डेवलपमेंट एक देखा गया है। नया एक Satellite छोड़ा गया है जो कि देखिए हमारे देश का नहीं है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के लिए आपके। इसका नाम है टेलसोस एंड लूमलाइट। तो ये दोनों ही Satellite जो हैं वो Singapore के हैं और इन दोनों Satellite को सक्सेसफुली इनके ऑर्बिट में छोड़ दिया गया है। ऑर्बिट कौन सा था? तो ये था लो अर्थ ऑर्बिट और यहाँ पे छोड़ा गया है। ये लो अर्थ ऑर्बिट होता है आपका 500 से लेके 1500 लोग कुछ मानते हैं कि इसके इतना किलोमीटर के बीच इसको छोड़ा जाता है। अब उसी के बीच ये ट्रैवल करते रहते हैं। लेकिन एक अलग चीज़ हमने देखने को पाया, ये जो आपने देखा होगा rocket जो था ये पहले क्या होता था कि बिल्कुल इसके पास ले जाके छोड़ा जाता था जो Satellite लॉन्चिंग स्टेशन है, लेकिन इस बार क्या हुआ है कि थोड़ा सा इसको दूर से ही छोड़ा गया है। ये एक थोड़ा सा नया चीज़ देखने को पाया गया। फिलहाल देखिए अब बात करें लॉन्चिंग की, तो ISRO का जो है वो ये लॉन्चिंग जो था इसमें हमने जो rocket यूज किया वो था PSLV-C55 और ये पचपन पचपनवा ध्यान रखिएगा पचपनवा सक्सेसफुल mission था। टोटल PSLV की बात करें तो हम अभी तक सत्तावन mission फिलहाल हो चुके हैं हमारे। और ये जो Satellite था इसको छोड़ दिया गया अपने अपनी कक्षा में और ये काम किया गया सतीश धवन स्पेस सेंटर जो है हमारा श्रीहरिकोटा में। टाइमिंग की बात करें तो दो बज के उन्नीस मिनट पर इसको स्टार्ट किया गया था। मात्र बीस मिनट में इसने अब इन दोनों satellites को इनकी कक्षा में पहुंचा दिया। आगे हम बात करें in this mission the TeLEOS जो है वो क्या है, एक Synthetic aperture radar है। ये बहुत ज़्यादा नहीं पूछने वाला क्योंकि ध्यान रखिएगा कि ये Singapore का है, ओके, हमारे देश का नहीं है, ये Singapore का है। लेकिन आपसे ये पूछ सकता है कि Synthetic aperture radar होता क्या है एंड इसके बारे में आपसे कुछ डिटेल पूछा जा सकता है। तो will be primary satellite, ये प्राइमरी Satellite था उसका। और इसके अलावा ये जो था Lumelite-4, ये टेक्नोलॉजी demonstration के लिए nano satellite will be co passenger satellite, इसका एक को पैसेंजर Satellite था, यानी कि इसी के साथ इसको भेजा गया। PSLV की बात करें तो सत्तावनवां mission था और सोलहवां mission था ये PSLV का कोर एलोन कॉन्फ़िगरेशन, यानी कि जब हम rocket को देखते हैं, जब rocket को पूरी तरीके से इस प्रकार से छोड़ा जाता है तो इसको कोर एलोन बोला जाता है। इसमें देखिए छोटे बूस्टर होते हैं, इसको ट्रैप बूस्टर कहा जाता है, जो थ्रस्ट देते हैं इसको जाने के लिए। बड़ा कोई इसमें बूस्टर नहीं था। आगे हम बात करें ISRO का जो चीफ हैं फिलहाल वो हैं एस सोमनाथ, और इन्होंने डिक्लेयर किया इसको एक सक्सेसफुल mission के रूप में और कहा कि दोनों ही जो Satellite थे उनको छोड़ दिया गया उनकी कक्षा में। ध्यान रखिएगा PSLV जो है वो चार स्टेज का एक Satellite है। यहाँ पे देखिए आप एक दो तीन और इस प्रकार से चार भागों में बांटा जाता है। ऊपर ध्यान रखिएगा इंडिया बहुत ही चालाक है, ऐसा नहीं है कि भारत ने अपना कोई Satellite नहीं छोड़ा इसके माध्यम से। इंडिया ने भी एक काम किया है फिलहाल इस सेक्टर में। अब देखिए अगर हम इस Satellite की बात करें तो ये द TeLEOS-2 जो है वो डेवलप किया गया है एक पार्टनरशिप के दौरान, और ये पार्टनरशिप किसके बीच किया गया है, डी एस टी ए एक संस्था है जो रिप्रेजेंट करती है गवर्नमेंट ऑफ Singapore को, और इसके अलावा एस टी इंजीनियरिंग, इन दोनों के द्वारा इसको डेवलप किया गया है। वंस एक बार ये जब डेवलप हो जाएगा तो ऑपरेशन मतलब काम क्या करेगा ये, इस ये देखिए काम करेगा, सपोर्ट करेगा satellite imagery requirement of various agency. जो भी गवर्नमेंट की एजेंसी है Singapore की, उनको अच्छे पिक्चर उपलब्ध कराएगा Singapore के। और जैसे मान लीजिए Singapore की अगर कोई म्यूनसिपैलिटी होगी, वो उसको चाहिए कि अपने एरिया में वो कुछ डेवलपमेंट वाले कार्य कर सके और उनको अच्छे Satellite पिक्चर चाहिए ऊपर से, तो वो सब चीज़ें ये उपलब्ध कराती हैं। इसके अलावा TeLEOS जो है वो क्या करेगा, वो आपको बताया हमने कि Synthetic aperture radar है, और इसके अलावा ये भी है कि all weather day and night coverage भी प्रदान करेगा, यानी कि जो Singapore की जो वेदर है उसको भी ये मॉनिटर करने का कार्य करेगा। एंड कैपेबल ऑफ इमेजिनिंग, देखिए एक मीटर फुल पॉलीमेट्रिक रिजोल्यूशन प्रदान करेगा, यानी कि आप एक मीटर की ऊंचाई से जो देख पाते हैं, मान लीजिए आप अपने छत के ऊपर एक ऐसी सीढ़ी लगाइए जिसकी ऊंचाई एक मीटर हो और वहाँ से आप देखिए, यानी कि एक मीटर की ऊंचाई से जितना आपको क्लियरिटी दिखेगी उतना ये आपको क्लियरिटी प्रदान करेगा। अब इन satellites की बात करें तो देखिए Satellite जो है वो दोनों मिला के सात सौ सत्तावन किलोग्राम के थे, इसलिए देखिए इनको PSLV के माध्यम से छोड़ा गया, और वो भी PSLV का कोर एलोन वाला जो पार्ट होता है उसके माध्यम से। तो ये PSLV का बहुत हैवी वाला सिस्टम नहीं यूज किया गया था। PSLV को भी आजकल कई उपकरण हो गए हैं और उनके माध्यम से छोड़ा जाता है। अब आगे बात करें तो भारत की, तो अब देखिए भारत जो है वो इस साल और अगले साल कुछ बड़े mission करने वाला है, जिसमें से चंद्रयान तीन है, इसके अलावा सोलर mission है आदित्य एल वन। तो आदित्य एल वन कहाँ जाएगा, ये जाएगा सूरज के नज़दीक और वहाँ से ये सूरज के परिक्रमा करेगा और उससे संबंधित तथ्यों को जुटाएगा। अब mission की बात करें, इस mission को देखिए पहुंचाने में मात्र 20 मिनट का समय लगा, क्योंकि इसको 600 किलोमीटर की ऊंचाई पर ही छोड़ दिया गया है। अब भारत ने क्या किया है, देखिए जो rocket होता है उसको चार स्टेज में बांटा जाता है। ये Upper stage होता है, इसके अलावा तीन अलग-अलग और स्टेज होते हैं। तो इस प्रकार से ये rocket होता है, अगर समझ लीजिए। तो ऊपर वाला जो स्टेज था वो अक्सर डेब्रिस हो जाता है, यानी कि एक कबाड़ के रूप में, जो अंतरिक्ष कबाड़ होता है उसके रूप में इसको माना जाता है। लेकिन अभी भारत ने क्या किया, देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा दो इंजन लगे हुए हैं बूस्टर। तो भारत ने क्या किया कि अपने कुछ संस्थाओं के माध्यम से एक ऐसा चीज़ विकसित किया। ऊपर एक क्या होता है, इसके एक ढक्कन होता है, उस ढक्कन को खोल दिया जाता है बाद में और वो डेब्रिस के रूप में हो जाता है, लेकिन अंदर एक पार्ट हमने रख दिया था और इसमें सोलर पैनल लगा दिया था। इसके माध्यम से हमने क्या किया कि छोटे-छोटे कई सारे हमने Satellite भेजे, उपकरण भेजे जो परीक्षण के तौर पर वहाँ पे यूज किया जाएगा। इसको नाम क्या दिया गया है, इसको नाम दिया गया है पोएम। तो पोएम के बारे में ध्यान रखिएगा। The third big highlight of this mission, तो इस mission का तीसरा जो बड़ा हाईलाइट था वो यही था, पोएम ही। इसको क्या बोला जाता है, P S L V orbital experimental module. अब देखिए इसको एक्सपेरिमेंटल मॉड्यूल क्यों बोला जाता है कि अगर कुछ चीज़ें हैं जिनको हम निर्वात में परीक्षण करना चाहते हैं तो उनको यहाँ पे रख दिया जाता है, कस दिया जाता है इस प्रकार से इस आकार के स्ट्रक्चर पे, और वहाँ पे उनको ले जाके परीक्षण किया जाता है। ये रिमोटली कंट्रोल्ड होते हैं और वहाँ पे जाके हम इनका परीक्षण करते हैं। तो जो भी चीज़ें निर्वात में परीक्षण करने योग्य होती हैं उनको इसी तरीके से यूज कर लिया जाता है। तो ये भारत ने एक अच्छा काम किया और इससे ये जो कचरा होगा ये थोड़ा सा कम होने में और थोड़ा सा देखिए उसको कचरा से अच्छा है कि उसको यूज कर लिया जाए। Payloads है operational life time thirteen days in space. तो ये जो हमने उपकरण छोड़े हैं इतने सारे, ये तीस दिन के लिए बस लाइफ इनकी होगी, बाकी बाद में वो कचड़े के रूप में जाने जाएंगे। और ये एक्सपेरिमेंटल Payloads जो हैं वो किसके थे, ISRO के थे, बेल्ट्रिक्स के थे, ध्रुव स्पेस के और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स, इन सभी के उपकरण भेजे गए हैं यहाँ पे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल था आप सभी के लिए। तो अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.